हेलो एवरीवन, आज का हमारा experiment है न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसे कि हम सब जानते हैं कि एसिड और Base जब एक दूसरे के साथ रिएक्ट करते हैं तो एक दूसरे के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज कर देते हैं। इसी वजह से इस रिएक्शन को न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन कहा जाता है और इसमें Salt एंड वाटर प्रोड्यूस होते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड लेंगे और साथ में एक Base लेंगे जो क्या है आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड। सबसे पहले हम इस सोडियम हाइड्रोक्साइड को एक टेस्ट ट्यूब में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब इसके अंदर हम फिनोफ्थलीन सॉल्यूशन डालेंगे और फिनोफ्थलीन जब Base के कांटेक्ट में आता है तो इसका कलर पिंक हो जाता है। आप देख सकते हैं कि सॉल्यूशन का कलर पिंक हो गया है। अब इसके अंदर Base प्रेजेंट है। अब हम धीरे धीरे ड्रॉपर की सहायता से इसके अंदर एसिड ऐड करेंगे और जैसे ही एसिड Base को न्यूट्रलाइज करेगा ये पिंक कलर डिसअपियर हो जाएगा, क्योंकि दोनों ने एक दूसरे के इफेक्ट को क्या कर दिया है, कैंसल आउट कर दिया है। तो अब आप देख सकते हैं कि जो सॉल्यूशन का कलर है उसमें से पिंक कलर डिसअपियर हो गया है। अब हम थोड़ी सी अमाउंट में फिर से उसमें Base ऐड करेंगे तो आपको दोबारा पिंक कलर दिखाई देने लगेगा, क्योंकि अब उसके अंदर दोबारा Base की अमाउंट ज़्यादा हो गई है। और इस एक्स्ट्रा Base को अब न्यूट्रलाइज करने के लिए हम दोबारा इसके अंदर एसिड ऐड करेंगे। So that was all about this experiment. Thank you, happy learning.